हेलो गाइस, मैं हूँ Gouri Pareek और बहुत दिनों बाद आपके सामने एक और नया वीडियो लेके आई हूँ। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने ये फोर इक्वल साइज़ के पीस ले लिए है, जिसमें से दो लाइनिंग के लिए और दो मेन फैब्रिक है जिनकी साइजेस बराबर है। तो इसको इस तरह से उल्टा रख के चेन के ऊपर एक अस्तर वाले पीस को नीचे की तरफ रखेंगे और मेन पीस को ऊपर की तरफ रखेंगे, लेकिन रॉन्ग साइड रखना है और जिस तरह से आप देख रहे हैं इस तरह साइड से रखना है और यहाँ पे स्टिच लगा लेना है। इसी तरह से हम दूसरे साइड का भी रखेंगे, exactly how I am doing in the video. और इस साइड भी स्टिच लगा के इसको इस तरह से ओपन कर लेंगे। अब हमें दोनों जो राइट साइड है उनको एक साथ लेना है और जो लाइनिंग साइड है उनको एक साथ लेना है। बीच में मैं ये हुक बनाना आपको बता देती हूँ, बाद में ये शायद रह जाए। इसको यहाँ साइड में स्टिच करना है, देन इनसाइड आउट निकाल लेना है। और इसमें आप एक हुक भी लगा सकते हैं या एक रिंग भी लगा सकते हैं। मैं रिंग लगा रही हूँ इस तरीके का। इसको अटैच हम बाद में करवाएंगे, पहले हम देख लेते हैं कि हमें इस साइड में पूरा स्टिच लगाना है और इस साइड में दोनों कॉर्नर्स पे स्टिच लगाना है, बीच में ओपन छोड़ना है। और अब रिंग को इस तरह से चेन वाले पार्ट के एकदम कॉर्नर पे हमें इसको अंदर की साइड लटकाते हुए लगा देना है, बाहर की साइड मत लगा देना, नहीं तो वो अंदर रह जाएगा। अब इस तरह से दोनों को सेंटर में से पकड़ के मैच कराएंगे स्टिचेस को इनकी, और यहाँ पे एक सिंपल स्टिच लगा देंगे। अब दूसरे वाले साइड को इस तरह से खोलेंगे और एक पूरा लंबा स्टिच इस पे लगाएंगे, मतलब लाइनिंग लाइनिंग के साइड रहेगा और मेन फैब्रिक मेन फैब्रिक के साइड रहेगा इसमें। बस हो गया है। अब इसे हम चेन के इसमें से इनसाइड आउट निकाल लेंगे। इनसाइड आउट निकालने के बाद में हम इस वाले पार्ट को जो कि ओपन था उसे हैंड स्टिच या फिर मशीन से भी आप स्टिच लगा सकते हैं, क्योंकि अंदर रहेगा तो कोई खास दिखेगा नहीं। इस तरह से अंदर कपड़े को फोल्ड करते हुए स्टिच लगा लेंगे और जस्ट दैट्स इट, हमारा पाउच रेडी है। For more video like this please like share and subscribe.